अब देगे चुनावी रवन में अभी नेता तो खूब चले लेकिन इसी दोरान नेताओं की एक कैटेगरी ऐसी भी रही जिसका हाथ थामने से वोटर्स ने साफ इनकार कर दिया। ये कैटेगरी थी दल बदलू नेताओं की। चुनावी मैच के आखरी ओवर में अपनी पार्टी छोड़ दूसरी पार्टी का दामन थामने वाले नेताओं को जनता ने सियासी पेविलियन पहुचा दिया। हिंदी फिल्मों का एक मशूर गाना था इधर चला मैं उधर चला अरे फिसल गया। कभी इधर कभी उधर चले और इसी इधर उधर के चक्कर में फिसलने का नजारा 24 के चुनाव में खूब दिखाई दिया। लोग समच चुनाव 2024 में वूटर्स ने दल बदलूओं को सिरे से नकार दिया है। नेता चाहे किसी भी पार्टी का रहा हो, किसी भी पार्टी में गया हो, लेकिन आखरी ओवर में अपनी टीम का साथ छोड़ने वाले नेताओं को जनता ने पांच साल के लिए सियासी पवेलियन का रास्ता दिखा दिया है। चुनाव से ठीक पहले दूसरी पार्टी उसे बीजेपी में शामिल हुए 25 नेताओं में से 20 को जनता ने हार का उफ़ार थमा दिया है। आम आद्मी पार्टी से दल बदल कर बीजेपी के खेमे में आई सुशिल कुमार रिंग को पंजाब की जलंधर सीट से चुनाव हार कैं। इसी तरह कॉंग्रेस का दाबन छोड हरियाणा की सीरसा सीट से बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ने वाले अशोक तवर को जनता ने नकार दिया। पंजाब की पटियाला सीट से बोटर्स ने मूँ मोड लिया। इसी तरह बी आरेस से आए बी बी पाटिल को बीजेपी वालों ने चाहे अपना लिया हो। लेकिन तेलंगाना की जहीराबाद सीट पर वोटर्स ने उन्हें स्विकार करने से साफ इनकार कर दिया। इसी तरह बी आरेस को छोड़ बीजेपी पहुचे भारत प्रसाद पोथुंगती तेलंगाना के नागर कुर्नूल से हार गए। तो वही तेलंगाना की महबूबाबाद सीट पर वी आरेस से बीजेपी में आए सीता राम नाइक का साथ वोटर्स ने नहीं दिया। जबकि तेलंगाना में नलगुंडा से चनाव लड़े वाले पुराने बी आरेस नेता साइद रेड़ी बीजेपी के नए चोले में वोटर्स को ड्रास नहीं आए। इसी तरह तेलंगाना के वारंगल में बी आरेस छोड़ बीजेपी की नाव पर सवार हुए अरूरी रमेश का खेवईया बनने से वोटर्स ने साफ इंकार कर दिया। तो वहीं राजिस्थान के नागौर में कॉंग्रेस छोड़ बीजेपी से लड़ी जोती मिर्धा चनावरण में हार गई। यूपी के अमबेटका नगर में बी एसपी छोड़ बीजेपी की काड़ी में सवार होने वाले प्रिदेश मांडे को भी जनता ने विजयर रत में सवार होने से रोग दिया। बंगाल की बैरकूपर सीट पर टीमसी से मूद मोर्ड बीजेपी से नाता जोड़ने वाले अर्चुन सिंग को वोटरस ने सिरे से नकार दिया। तो वहीं जार्खन के सिंग भूम में कॉंग्रेस से बीजेपी में शामिल हुई गीता कोड़ा को हार का सामना करना पड़ा। जार्खन की ही दुम का सीट पर जे एमेम को छोड़ बीजेपी के टिकट से चनाव में उतरी सीता सोरेन को भी मात मिली है। इसी तरह कॉंग्रेश छोड़ पीजेपी कातामन थामने वाले किरंड कुमार रड़ी को आदरपदेश के राजम पेट में जनता ने ना बोल दिया जहां दल बदलने वाले ज्यादतर नेताओं को इस जनता ने डगार दिया है तो वही कुछ नाम ऐसे भी हैं जो नई पार्टी के नाम और निशान के साथ भी लोगों का दिल जीतने में काव्याब रहे हैं वैसे आपको बता दे कि बीजेपी ही नहीं बलकी लगभा सारे दलों के दल बदलों को जनता ने यही हाल किया है खटाखट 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 पोट पाने की आस में चुनावी मैच के आखरी ओवर में कॉंग्रेस पहुँचे नेताओं को भी जनता ने दर किनार कर दिय बीजेपी छोड़ का हाथ थामने वाले दारिश अली को यूपी के अम्रोहा में हार बिली है कोच यही हाथ राजे स्थान के कोटा में वीजेपी छोड़ कर कॉंग्रेस में आए प्रहरलाद गुंजल का भी हुआ है इसी तरहां बिहार की मुजफर पूर सीट पर वोटर्स सापना करना पड़ा तेलंगाना की ही सिकंदरपाद सीट पर बी आरेस से कॉंग्रेस पहुचने वाले दानम नागेंद्र भी विक्ट्री देस में पनिशिंग लाइन तक नहीं पहुच पाई तो वहीं तेलंगाना के मलकान गिरी में सुनीता महेंदर रेड़ी को भी बी आ न कमोवेश सभी पार्टियों के दल बदलू नेताओं को हार कामों की दिखना पड़ा है। अब यू समझे कि जिस जिस ने जीत कियास में आखरी लगों में अपना सियासी एड्रेस बदला जनता ने उसे वोट के लिए तरसा कर फूप बदला लिया है।